बूर्णिंग स्टूदेंस हम आपने अपनी लास्ट प्लास में देखा होगा अगर्ल विदा बास्केट चैप्टर हम लोग पढ़ रहे थे जिसके ऑथर वे लिए हम से डग्लास है हम लोग ने यहां तक पढ़ लिया था कि उन्होंने अपनी यातरा शुरू कर दी है वो इं आपर गंगा रिवर अथाउसंट फीट अबफ सी लेवल पर ट्रॉपिकल रूट यानि रास्ता वो बता रहें कि जब ट्रेन से उनकी यातरा शुरू हुई तो किस-किस रास्ते से वो ट्रेन गुजरी है तो उस रास्ते के पर हम बता रहे हैं कि सबसे पहले तो जब रिच सबसे पहले त्रेन उस रास्ते से गुजरी जो कि भारत का क्रिशी के लिए सबसे अच्छा छेतर था जहां क्रिशी बहुत इच्छी थी और दिस वस्त प्लेन ऑफ अपर गंगा यानि मैदानी इलाका यह अपर गंगा का मैदानी इलाका था और यह थाउजन फीट अबफ स की लेवल मतलब समुद्री लेव समुद्री से अगर इसकी उचाहित देखें लगबद थाउजन फीट उपर थी बड़ ट्रॉपिकल लेकिन कैसा था ट्रॉपिकल ट्रॉपिकल मतलब थोड़ा सा जहां टेंपरेचर ज्यादा होता है तो गंगा वोस प्राउन से स्वोलन फ रेती ला चल्ट समस्ते रेती लिमिट्टी होती है वैसे ही भूरा भूरा रेती लिमिट्टी जैसा उसका रंग था स्वलन स्वलन मतलब भरा हुआ विद फ्लट वाटर यानि बहुत ज्यादा पानी था नदी में इस ओवरफ्लो इनांजेटिंग थाउजन सफेकर गंगा पानी ओर्फ्लो हो रहा था ठीके अब हम देखेंगे तुदर तुदर नौत वर जंगल्स रेत एक्सफेंस अफ्रें ग्रास हाय दना मैंस हैट अनुन एक्स अनुन प्रोकें एक्सेट पर नौकेशन क्लंप ट्रीज ते होम आफ टाइकर इलिफेंस पाइट पाइट ग्रास और अगर नौट के साइड देखें तो अधर जंगल्स तो करेक्स एक्सेंस यनिंग्तока इसा जाहा को काफी ज़्याया में भाइध इम जयनियंग्भा थै और हर udah मतलब वहां पी घास बहुत बड़ी बड़ी थी और तैसी भी मैंस है मतलब जितना एक नॉर्मल इंसान की हाइट होती उससे जादा हाइट उन घास की थी और वो घास हर जगा थे बस एक्सेप्ट कहा नहीं थे अचेशनल क्लंप फ्रीज जहां की कुछ कुछ जगा कुछ पेडों की जाडियां जुर्मूट दिख रहा थे जो की क्या थे वोम ऑफ टाइगर्स ऐलीफेंट्स पाइटन से कोब्राज वो सब क्या थे होम ऑफ टाइगर्स मतलब वहां पाइटन सेंगोबरा सजगर वगर रह देज़ कर देज आए जगर पूरा मैंडान दिख रहा थे जो हराइजन तक राइजन एनी शितिज अइसा लगड़ा कि शिक्ति तक वह जारा है वतलब बहुत जादा एलिया था और इधर उधर क्या था था बैनियंट्री यानि बर्गत का पेड़ दिख रहा था और रोज थिक थिक यानि बहुत मोटे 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 मूटे मुडी हुई थी hot humid air was moving from the South West और गरम-गरम हवाएं Southwest के तरब से आ रही थी monkeys some of the mothers with babies clinging to them and rising underneath the trunk of trees अधर स्टेशन से लोकिंग फूड उसके अलावा क्या था यहां बंदर भी थे बहुत सारे मतलब मदर बिध मदर्स भी थी मतलब उसमें जो मंकी में उनके बच्चे भी थे जो क्लिंगिंग देदों क्लिंग जिपके उजे अपनी मां से चिपके हुए दे और इधर उधर दो सब्सक्राइब गुजरें वहां पर कैसे मड की मिट्टी के जमीन बन मिट्टी के घर बने हुए थे और वो सब जो है काव डंकाव डंग आप समझते हो गोबर गोबर यूस किया गया थे उन सब घर पे उसकी सफाय के लिए देर पीग जूस वह थैश्ट पंदल रव ग्रस और उन सब को किस से टाइट किया गया थे बैम्बू पोल से यानि बाहां से टाइट करके पूरा बनाया गया था चाथ इस प्रेश्ट अक्रोस दो राप्टर्स दैट डे दे पंकिन वाइंस दैट्री ओवर देम वर इन ब्लूम ट्रेदिंग स्ट्रीक्स ऑफ येलो ओवर आरे बॉल्स अब उसके अलावा क्या पता रहें पंकिन पंकिन हो यानि कद्दू की कद्दू का जो उस समय कद्दू का मौसम था वरिन ब्लूम यानि बहुत जादा ये फल बूल रहे थे ये कद्दू कद्दू जो सब्सी होती है और इसी वाइन इसकी लताए उस पूरे वहां पर उन जोपडियों पर दिख रहे थी और अध्यातर राय आ रहे हैं धारीया जो बन जाती है उन पूरे उन जोपडियों पर दारिया बनी थी किसकी प्र वाय कि कर दो कर दो के लटा है आज हम अपनी क्लास में इतना ही पढ़ते हैं, नेक्स क्लास में लोग आगे बढ़ेंगे.